हलो एवरिवन तो आप देख रहे हैं मिस्टीज आर्ड एंड टोडेज वीडियो इस ओल अबाउट फर्स्ट काई शॉपिंग हॉल तो आज की वीडियो में जितने भी क्लोधिंग आइटम्स होंगे उनका एज गुरूप होका 6-7 तो चले वीडियो को शुरू करते हैं तो ऊलीव ग्रीन कलर में फुल स्लिव नाइट सुट फूर सम्र्स इसका जो ब्रेंड है वह फिर में और इसका जो फैब्रिक है वह मिक्स कॉटन है और इसकी क्वाल्टी बहुत ही अच्छी है पैबरे की सॉफ कंफर्टेबल है फ्रंट पिस पे दो पॉक्ट भी दी गई है त टी शर्ट जो कि है एक रेड एंड ब्लैक चलिए इनकी क्वालिटी देख लेते हैं सबसे पहले है यह रेड वाली जिस पे बहुत ही क्यूट सा प्रिंट है और क्वीन लिखा हुआ है इसकी जो स्लीव है यह थोड़ा पॉट स्लीव है उपर से थोड़ा ब्रॉड है और इसक इस वन इस ब्लैक इसका भी प्रिंट बहुत क्यूट सी इस पे डॉल बनी हुई है और इसमें टैग मिसिंग था इसकी भी जो स्लीव है वह पॉट स्लीव है और कपड़ा कॉटन मिक्स है तो अब मैं आपको दिखा देती हूँ इन सब का फुल लुक कर दो ग कर दो अब लुक अब मैं आपको दिखाती हूं नेक्स्ट आइटम जो मैंने मंगाया है तो यह है एक रेड कलर में लहंगा चोली जिसका ब्रैंड डेम सम्थिंग था साका डिजाइन बाइ सपना यह एक स्लीव लैस लहंगा चोली है इसका जो कपड़ा है वह बहुत अच्छा है इसकी जो ला तो यहां पर मैंने ऐसा लहंगा चोली चूज किया है जिसमें कोई भी एंब्राइडरी वगएरा ऐसा चुभने वाला वर्क ना हो जो बच्चे को अनकमफर्टेबल लगे इसकी बैक डिजाइनिंग बहुत अच्छी है और इसकी जो लहंगे की लैंध है वो भी काफी अच तो नेक्स्ट है यह लेहंगा चोली नवरात्री लुक में यह लहंगा चोली है जो बहुत ही क्यूट सी है यह देखिए इसकी चोली है कितनी क्यूट है इस पे थ्रेड और मिरर वर्क किया गया है जो की बहुत ही फाइन क्वालिटी का है बहुत ही अच्छे तरीके से इस पे मिरर एंड थ्रेड वर्क किया गया इसका कम्प्लीट लुक जो लास्ट आइटम मैंने यहां मंगाया है वो है यह ब्लू फुल लेंथ जिन्स जिसका ब्रैंड नेम है पाइन केट्स इसकी क्वालिटी एक्चुली थोड़ी गड़बर थी फर्स्ट टाइम फर्स्ट क्राई से मुझे ऐसा कुछ प्रोड़क्ट रिसीव हुआ जिसे मुझे रिटर्न करना पड़ा यह थोड़ा डिफेक्टिड मुझे लग रही थी इधर तो इसे थ्रेट निकले हुए थे और मतलब एकदम बिकार सी और गंदी सी यह मुझे रिसीव आने हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और इन सब के जो पर्चीजिंग लिंक है अगर आप लेविल होंगे तो मैं वो सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक्स वॉचिंग